हेलो दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। दरअसल आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ सूर्य मंदिर। आपने एक कोणार्क का सूर्य मंदिर सुना होगा, इसी प्रकार से एक उत्तर प्रदेश में महोबा ज़िला में है एक ऐसा सूर्य मंदिर जिसका इतिहास बहुत ही अद्भुत है। दोस्तों इस मंदिर की कहानी सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। पहले तो मैं मंदिर आप देख रहे हैं, आज आपको ये क्यों फैला हुआ देखने को मिलता है, सब अलग-अलग शिलाएं इसकी डली हुई हैं। यह एक रीज़न था जब कुतुबुद्दीन ऐबक ने यहाँ पर आक्रमण किया था, क्यों इस मंदिर को क्षति पहुंचाई और क्यों इस मंदिर में क्या ऐसा रहस्य जो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हम बताएंगे, और क्या सच में यहाँ पर धन संपत्ति भी होया करती होगी या फिर कोई और रीज़न होगा, क्या कहानी रही। क्योंकि अधिकतर जो मुस्लिम शासक है कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो क्षति पहुंचाई थी मंदिरों में, टेम्पलों में, तो कुछ उद्देश्य था वहाँ की संस्कृति को मिटाना और कुछ उद्देश्य था कि वहाँ की धन संपत्ति को ले जाना। तो अलग-अलग कहानियाँ हैं, मैं आपको सब कुछ एक्सप्लोर करूंगा। इस शिलाओं को देखकर आप भी रह जाएंगे। इस मंदिर को टोटल बनने में 20 वर्षों का समय लगा दोस्तों। आप, आप अंदाज़ा लगा दी सकते हैं कि कैसे इसका रुच रुच के निर्माण हुआ होगा। तो मैं पहले आपको घुमा दूं इस मंदिर का, फिर आपको इतिहास बताऊंगा दोस्तों, और इतिहास ज़रूर आप सुनना, तभी आपको इस मंदिर की कहानी सच में आपको पता लगेगी कि बहुत अद्भुत है। क्यों यहाँ पर बताते हैं कि सूर्य की पहली किरण इसमें आती है, तो वो रीज़न क्या है, क्या सच में या फिर ऐसे ही। तो चलते हैं इस मंदिर की यहाँ पर। देखिए अब हम मंदिर के जस्ट बाहरी हिस्से में हैं। यहाँ आप देख सकते हैं यह उत्तर प्रदेश के महोबा ज़िले में रहलिया सागर के यहाँ रहलिया का सूर्य मंदिर भी कहा जाता है। और जस्ट इसके देख सकते हैं तालाब है। इन चीज़ों का निर्माण आज से 1100 बरस पहले हुआ था। सब इस चीज़ें बनी हुई थी, तालाब भी बना था और इस मंदिर का भी निर्माण हुआ था। तो मैं पहले आपको अंदर दिखा दूं क्या है। देख सकते हैं ये सीढ़ियां हैं और मंदिर बहुत बड़े आकार में बना हुआ था। इसे क्षति पहुंचाई है किस प्रकार से। जब हम यहाँ से एंट्री करेंगे तो हमें सीढ़ियाँ देखने को मिलेंगी और बगल में देख सकते हैं इस मंदिर को कितने रुच रुच के बनाया होगा। और जो शिलाएं, इसे खास तौर पर चंदेलू पत्थर कहा जाता है दोस्त, जो यहाँ बुंदेलखंड में बहुत ही प्रचलित था। इन चीज़ों की इमारतें बहुत बनी हुई हैं। तो यहाँ पर आएंगे, ये सब जो डिज़ाइन है ये सब हाथ की कारीगरी से निकाला करते थे लोग। और ये बड़ी बड़ी शिलाएँ बताते हैं कि उस समय जो व्यक्ति थे अपने कंधे पे उठा लिया करते थे ये बड़ी बड़ी शिलाएँ। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस समय नौ नौ फुट के लोग होया करते थे, खाते थे पीते थे, बहुत दो दो सौ तीन तीन सौ चार चार सौ क्विंटल बताते वजन उठा लेते, ऐसे बुजुर्ग लोग बताते हैं। और ये यहाँ जैसे हम मंदिर के यहाँ पर एंट्री करेंगे तो हमें एक बहुत बड़े आकार में एक द्वार मिलेगा। देख सकते हैं इसे, जो मेहराम को भी इनके देख सकते हैं अलग प्रकार के। ये कोई राजा महाराजाओं की तरह मंदिर नहीं बना है, जैसे मतलब ये कोई राजा महाराजाओं की तरह जैसे कोई महल होते हैं उनके मेहराम कुछ इस प्रकार से होते हैं, मगर इसका मेहराम देख सकते हैं डायरेक्ट है, सीधा। यहाँ पर जैसे ही एंट्री करेंगे तो बहुत खूबसूरती से इसका निर्माण किया होगा। तो यहाँ पर जैसे ही हम आते हैं तो हमें एक अद्भुत चीज़ें कर देती हैं यहाँ की कि इस मंदिर को तो आप देख रहे हैं ऊपर से एक बार चारों तरफ से आपको आज ऊपर खुला आसमान सा दिख रहा होगा, क्योंकि पहले ये खुला नहीं था, यहाँ पर क्षति पहुंचाई तभी ये मंदिर मिट गया। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब यहाँ पर अभी आपको 20-30% ही कुछ हिस्सा अभी देखने को मिलता है, बहुत बड़े एरिया में फैला था ये मंदिर, बहुत क्षति पहुंचाई, मगर अभी भी कुछ ऐसी अद्भुत चीज़ें हैं जो हमें देखकर आश्चर्यचकित कर देती कि हाँ उस समय की कलाकारी बहुत अद्भुत थी। तो यहाँ पर आप देखिए इस मंदिर के यहाँ है गर्भगृह। गर्भगृह का सीधा बात अगर मैं करूं, गर्भगृह के सीधी अगर बात करूं तो बताते हैं कि सूर्य की किरण होती थी वो सीधी गर्भगृह में प्रवेश करती थी। अब इसका लॉजिक कुछ अलग ही था सूर्य मंदिर का। तो मैं आपको अभी गर्भगृह भी दिखाने वाला हूं जहां पर सूर्य की किरण पड़ा करती थी और क्या है उस गर्भगृह की एक अलग सी कहानी दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे पिलर के ऊपर पिलर और पत्थर शिलाएं किस प्रकार से रोपाई हैं और कैसे इसे बनाकर एक ढांचा तैयार कर दिया गया है, जो आज अभी तो 1100 वर्ष हुए और कई हजारों वर्षों तक इसी बलबूते पे अगर खड़ा रहेगा देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप आ सकते हैं। तो जैसे ही हम गर्भगृह के पास आएंगे देख सकते हैं, जैसे ही हम यहाँ पर गर्भगृह के अंदर हम प्रवेश करेंगे, प्रवेश करने के बाद यहाँ आप ऊपर लॉजिकली देख सकते हैं पत्थर किस प्रकार से हैं रोपाए गए हैं और इस गर्भगृह की कुछ अलग कहानी है। यहाँ पर आएंगे तो आवाज़ भी बहुत गूंजती है दोस्त। और यहाँ पर आप देख सकते हैं गर्भगृह में अंधेरा है और इस जगह पर क्या पता उस समय प्रतिमा रखी जाती हो या क्या, तो यहीं पर आप देख सकते हैं यहाँ से लगाकर यहाँ पर सूर्य की किरण आया करती थी। इसके बाद आप देख सकते हैं यह है गर्भगृह के अंदर मूर्ति भी हो सकती थी, क्या पता क्या। देख सकते हैं अभी अभी आपको ये सूर्य दिख रही होगी, एक, एक मिनट देखना, दिखाना कैमरामैन, यहाँ पर देखिए सूर्य देवता है और इसके जस्ट सामने देखिए यहाँ पर धीरे धीरे इस गर्भगृह में ऑटोमेटिकली सूर्य की किरण जाएगी। आप देखिए कितने अंदर जा रहे हैं हम लोग, मतलब कितने अंदर बना है यहाँ पे, कम से कम 15-20 फुट का गैप है, अलग अलग प्रकार की वो दीवारें बनी है, तब भी पे उसकी गर्भगृह में सूर्य की किरण जाती है। तो यहाँ पर क्या पता क्या हो सकता है, यहाँ पर कोई लिखित प्रमाण तो है नहीं कि मैं आपको बता सकूं, बस एक अंदाज़ा लगा रहे हैं कि क्या हो सकता है। तो इस गर्भगृह की अलग कहानी रही। तो यहाँ पर आप आ सकते हैं, इन पिलरों को तो देख ही सकते हैं। इसमें मेन तीन द्वार हमें देखने को मिलेगा। एक द्वार आप देख सकते हैं इस तरफ है और एक से हमने एंट्री की थी दोस्त, और एक इस तरफ है देख सकते हैं।
द्वार अलग अलग द्वार हैं और इस जगह पर कुछ इस प्रकार की कलाकारी डिजाइन बनाई गई है, देख सकते हैं। यहाँ पर भी कोई एक ऐसी प्रतिमा होगी, कुछ तो महत्व होगा इस जगह का, क्यों इसे बनाया गया। अगर टेम्पल ही बनाना था तो मतलब टेम्पल बनता है तो डायरेक्ट बना देते, बीच में क्या आवश्यकता पड़ गई फिर गर्भगृह। तो यहाँ पर क्या पता ये कौन सी मूर्ति होगी या फिर कोई अन्य चीज़ यहाँ पर रखी जाती होगी जो डायरेक्ट वहाँ पर कुछ तो एक लॉजिक सोचिए आप उस समय किस प्रकार की कलाकारी होती थी, कैसे सोचा करते थे लोग और इसका ढांचा कैसे तैयार किया है। अगर मैं इनके इतिहास की अगर बात करूं तो बताते हैं कि 890 से 910 ईस्वी के बीच इसका निर्माण हुआ था, यानी कि आप देख सकते हैं 20 वर्षों का समय लगा। सकते हैं यहाँ के जो राजा थे बताते हैं कि राहिल देव बर्मन जो चंदेल शासक के राजा थे, जिन्होंने इनका निर्माण करवाया था सूर्य मंदिर का, और कुछ इस प्रकार से अभी बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है। मैं अभी आगे आपको दिखाऊंगा, इस द्वार को मैंने दिखा दिया। यहाँ पर आप चलते हैं क्या है, तो जैसे हम यहाँ पर आएंगे तो हमें सेम द्वार ऐसे ही मिलेगा जैसे वहाँ से दोस्त मिला था। तो यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आने के बाद अब हम देखेंगे कि ये जो टेम्पल था बहुत बड़े हिस्से में फैला हुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो शिलाएं आपको बिखरी हुई दिख रही होंगी बहुत बड़े एरिया में आगे तक, देखिए वहाँ पर। और ये शिलाएं सब कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा जो 1203 ईस्वी में इसे तोड़ा गया था, तो जिस सब बा-, बाकायदा फैला दी गई, क्योंकि उसका ये ख़ास तौर पर जो बुन-, संस्कृति थी हिंदुओं की, तो पता नहीं उसका क्या रीज़न था, मंदिरों को ज़्यादातर तोड़ा करता था, उसी की वजह से हुआ है और, और कोई कारण नहीं है। इतिहास में यही लिखा है जो यहाँ पर बोर्ड में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार का अद्भुत दृश्य हमें देखने को मिलता है। उस तरफ देखिए तो कुछ इस प्रकार सिंहासन जैसा हमें दृश्य देखने को मिलेगा, जैसे मुझे लगता है कि यहाँ पर जो राजा थे यहाँ पर आया करते थे और आने के बाद यहाँ पर पूजा पाठ इनकी चला करती होगी, और एक सिंहासन टाइप में भी इनका एक स्पेशली बना था। यहाँ पर आएंगे, जैसे ही हम यहाँ पर आते हैं तो इसकी वास्तुकला देखकर शायद हम क्या कोई भी होगा वो हैरान रह जाएगा कि किस प्रकार से इसकी नटकाशी कलाकारी निकेरी निखारी गई है दोस्तों। क्योंकि आप देखेंगे हमने अभी अंदर से दिखाया तो अंदर से कुछ इस प्रकार तो हमें नहीं देखने को मिला, मगर यहाँ पर पत्थर बनाए हैं, पत्थर के बाद इसमें कई पत्थर, हजारों पत्थर यूज किए गए हैं और हर पत्थरों में डिजाइन की है। उसके बाद पत्थर रोपाए गए हैं। पत्थर रोपाने के पहले बद-, आप खुद सोचिए, पहले हम 1000 पत्थरों में डिजाइन निकालेंगे फिर इसमें रोपाएंगे तो कितनी मेहनत होगी उस समय, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। क्योंकि बाद में तो ये बनाया नहीं गया हो कि सीधे पत्थर रख दिए फिर इसमें कलाकारी, ऐसा नहीं होता। आप खुद अंदाज़ा लगाइए, पत्थरों के ऊपर पत्थरें और शिलाओं के ऊपर शिलाएं देख सकते हैं किस प्रकार से बनाई है और इस मंदिर का निर्माण कर दिया है। उस मंदिर को देखकर मैं तो आश्चर्यचकित हो ही रहा हूँ कैसे इसे बनाया होगा और किस प्रकार से, क्योंकि पत्थरों से बनाया मंदिर कुछ अद्भुत लगता है। और ईंटों से बनाए हुए मंदिर तो बहुत देखे हैं, मगर पत्थरों से ऐसे इस प्रकार की मंदिर की कलाकारी नहीं हमें कहीं देखने को मिली है दोस्तों। तो अब हम इस तरफ चलेंगे तो देख सकते हैं इन शिलाओं को ज़रूर कैमरामैन एक बार कैप्चर करके दिखाना कैसी बिखेरी गई है। मैंने बताया ना, छोटा सा हिस्सा ही हमें अभी देखने को मिलता है। बहुत बड़े एरिया में ये जो बड़ी बड़ी शिलाएँ हैं किस प्रकार से बिखरी हुई हैं आप भी इसे देख सकते हैं। और एक ढेर बन गया है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं पहाड़ का छोटा ढेर होता है उस प्रकार से ये आज हमें देखने को मिल रहा है। अब हम वहाँ पे पहुँचेंगे, वहाँ पर कौन सी आकृति बनी है और क्या-क्या है वो भी आपको एक्सप्लोर करेंगे सब कुछ दोस्तों।
मंदिर है क्या भैया इसके अंदर कहीं?
सूर्य मंदिर टेम्पल है, मतलब मूर्ति नहीं है, कुछ नहीं, बस ऐसी ऐसी ही है।
हाँ, हाँ, बस यही है, बस यही है।
तो देखिए यहाँ पर धीरे धीरे आएंगे हम, अभी क्या मिल रहा है हमें यहाँ पर। देखिए ये जो ये धरोहर है 1100 वर्ष पुरानी कुछ इस प्रकार से हैं। और बहुत ताजुब होता है कि उस समय जो यहाँ के राजा महाराजा थे कुछ ऐसी चीज़ें छोड़ गए कि जिसे मिटाकर भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने मिटा नहीं पाया और आज भी किस प्रकार से हैं। और सलाह देख सकते हैं, एक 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 व्यक्ति बता रहे उठा लेते थे, एक एक दो दो व्यक्ति, कितनी बड़ी सलाह है। जैसे ही हम विजिट करेंगे देखिए यहाँ पर क्या है। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही आएंगे तो अब हमें कुछ यहाँ पर कुछ अलग सा दृश्य हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप आएंगे तो एक चीज़ देखना, यहाँ पर शंख की आकृति में कुछ इस प्रकार की डिजाइन देखने को मिलती है हमें। अब देखिए ये शंख किस लिए बनाए गए होंगे, देखिए ये दो इसमें शंख हैं और कुछ इस प्रकार। तो अब हम ऊपर चढ़ेंगे, देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर जैसे ही हम आएंगे देखना बिल्कुल जैसे सिंहासन होता है उस प्रकार से यहाँ पर आएंगे, फिर शंख बना है और एक चक्र टाइप में बना दिया गया है यहाँ पर। उसके ऊपर और आएंगे, देख सकते हैं जैसे चले आएंगे तीन शंख मिलेंगे। और यहाँ पर जैसे ही हम विजिट करेंगे तो यहाँ पर अब हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है कि यहाँ पर टेम्पल था या कोई सिंहासन था, क्योंकि जब हम यहाँ पर आएंगे हमें ऐसा प्रतीत होता है टेम्पल के बगल में टेम्पल ही बनाया होगा, क्योंकि इसमें कुछ मूर्तियाँ उकेरी गई हैं यहाँ की जो देवी देवता हो गए। यहाँ पर आप खास तौर पर देख सकते हैं ये मूर्तियों की कुछ डिजाइन और कलाकारी यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी दोस्तों। और, और यहाँ आप देख सकते हैं बहुत बड़ी एरिया में फैला था और इस प्रकार से इसे बनाया है जो बहुत अद्भुत कर देता है। और यहाँ पर जो यहाँ तालाब है, इस तालाब के बारे में आपको दरअसल मैं बताऊं तो कैमरामैन यहाँ से जूम करके दिखा देना, यहाँ तो पानी नहीं है, वहाँ पर देख जूम करके दिखा देना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो तालाब है, उसी समय का तालाब है। और इस तालाब की जब खुदाई की गई बताते हैं तो यहाँ पर कुछ ऐसे अद्भुत मूर्तियाँ निकली, ऐसे बहुत सी चीज़ें निकली जो उस समय की थी, धातु वगैरह भी निकली होगी। तो इस तालाब में देख सकते हैं इसका अलग ही कहानी है इस तालाब की, और महोबा नगरी की तो फिर अलग कहानी है। इसके बाद जब ये हो गया, फिर इसके बाद आल्हा उदल आए। आल्हा उदल सौ वो दो सौ साल बाद, सौ सौ डेढ़ सौ साल बाद इसके बनने के बाद जब आते हैं तो फिर उन्होंने तो फिर और महोबा का नाम और रोशन कर दिया। और महोबा की खास तौर पर एक कहावत भी है जो अक्सर यहाँ पर कही जाती है, क्योंकि दो वीर योद्धा थे आल्हा उदल और बड़े लड़ैया थे। लड़ैया मतलब बहुत लड़ने वाले थे दोस्तों, जिनसे हार गई तलवार।
कहा जाता है कि बड़े लड़ैया महोबे वाले जिनकी मार सही न जाए, एक खा मारे दुई मर जावे, तीजा खौफ खाए डर जाए, मरे के नीचे जिंदा लग ऊपर लोथ लई लटकाए। यानी का इस कहानी का यहाँ पर तात्पर्य है जिसे आल्हा बोला जाता है खास तौर पर कि बड़े लड़ैया महोबे वाले यानी एक को मारते थे, दूसरा खौफ खा के मर जाता था। इस प्रकार के लोग थे, एक और मर जाता था। ये ऐसी कहानियाँ गाई जाती हैं और सच में ये वीर योद्धा थे जिनको आज पूरे भारतवर्ष में जाना जाता है। और महोबा के इस सूर्य मंदिर को देख सकते हैं आपने, कोणार्क का सूर्य मंदिर कभी रिसर्च करना और फिर महोबा का सूर्य मंदिर रिसर्च करना अलग आपको पता लग जाएगा कि क्या महत्व है दोस्तों। सूर्य मंदिर एक सूर्य देवता का मंदिर, ये बहुत कम मिलते हैं मगर बहुत अद्भुत है, देख सकते हैं। और ऊपर एक बार जूम करके ज़रूर कैमरा मैन दिखाना दृश्य इस मंदिर को देखना, हाँ, आपको ऐसा लगता होगा जैसे गिरने वाला हो, मगर ऐसा कुछ नहीं है। देख सकते हैं किस प्रकार से सिलाई सिलाई ऊपर एक बहुत बड़े गुम्बद वजन वजन ही लदा है, आप देख सकते हैं। अंदर मैंने आपको दिखाया था जैसे ही हम गर्भगृह में गए थे, इसके बाद अंदर देख सकते हैं कितना वजन इसमें लदा हुआ है, तब भी पे ये अपने बलबूते पे खड़ा है। तो इंजीनियर उस टाइप के भाई बहुत अच्छी बात है, तो बहुत टैलेंटेड होंगे, तो उनके लिए भी धन्यवाद जो उन्होंने ऐसी धरोहरें एक बनाई, क्योंकि राजा तो आदेश देते हैं, असली स्ट्रक्चर इंजीनियर तैयार करते हैं। जो यहाँ पर जो सैनिक लगा करते थे उनकी भी बहुत मेहनत है, और राजा ने भी एक ऐसी चीज़ सोची कि इस चीज़ का निर्माण करवाया जाए जो आगे युगों युगों तक चले और मेरा नाम है। तो देख सकते हैं आज मैंने रहेलिया का सूर्य मंदिर दिखाया इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद दोस्तों।